शाम का बजा है पाँच और बच्चों की डिमांड है कुछ ऐसा नाश्ता बनाने का जो फटाफट भी बन जाए और बहुत ही तीखा चटपटा हो। तो मैं आज मैं आपके लिए ऐसे ही नाश्ता बनाने वाली हूँ, वो भी bachi hui sabji रोटी से। अक्सर होता है हमारे घर में सब्ज़ी रोटी बच जाती है, एक बार खाने के बाद हम उसे दूसरे बार नहीं खाना चाहते। तो ये आलू की सब्ज़ी बची हुई थी और इसी से आज मैं नाश्ता बनाकर दिखाऊंगी। तो यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है, फ्लेम को ऑन कर लिया है और पैन में मैंने जो बची हुई सब्ज़ी थी उसको ट्रांसफ़र कर लिया है। सब्ज़ी में ग्रेवी है तो हम यहाँ पर एक ग्रेट किया हुआ गाजर डाल देते हैं और टू टेबल स्पून बेसन डाल देते हैं। जो सब्ज़ी की ग्रेवी है तो ये ग्रेवी के साथ ये बेसन ठीक से पक जाएगा। अगर आपकी सब्ज़ी में ग्रेवी कम है तो आप यहाँ पर भून कर बेसन को डालें, जिससे कि बेसन का कच्चापन बिल्कुल ना रहे। तो ग्रेवी के साथ ये बेसन बहुत अच्छे से पक जाएगा। तीन से चार मिनट में आप इसको चलाते हुए पकाएं और जैसे जैसे बेसन पकेगा आपकी ग्रेवी भी थिक होने लगेगी और गाजर भी पक जाएगी। गाजर को हल्का कच्चा ही रखना है, जिससे इसका ये क्रंच मसाले में बहुत अच्छा लगेगा जो आप फिलिंग बनाएंगे। तो इसको भूनते हुए चार से पाँच मिनट हो गए हैं, ग्रेवी भी हल्की सी थिक हो गई है। तो अब इस स्टेज पर हम यहाँ पर डाल देते हैं इसमें कटी हुई हरी मिर्च, साथ ही यहाँ पर हम डालेंगे थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ अदरक और इसके साथ ही डाल देते हैं रेड चिली फ्लेक्स। ये घर का बना हुआ रेड चिली फ्लेक्स है, बहुत ही तीखा चटपटा नाश्ता बनता है ये। और थोड़ा सा फ्लेवर के लिए डाल देते हैं चाट मसाला। ये वन टीस्पून चाट मसाला है और मसालों की इसमें बिल्कुल भी रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि यहाँ पर सब्जी में ऑलरेडी पहले से सारे मसाले एडेड थे। तो बस अब आपको इसको तब तक पकाना है जब तक ये थिक ना हो जाए। और ठंडा होने के बाद ये काफ़ी थिक हो जाता है, तो ये हल्का सा नम रहेगा तब भी आप इस फ्लेम को कर दीजिए ऑफ और इसको थोड़ा ठंडा होने दीजिए। अब ये ठंडा हो रहा है तब तक हम आगे की प्रोसेस देख लेते हैं। फ्रेंड, अगर आपको ये नाश्ते की रेसिपी अच्छी लग रही है तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर भी करिएगा। तो ये सुबह की बची हुई रोटियां हैं और इसमें से हम ले लेते हैं दो रोटी और इसमें मैं घी लगा कर रखती हूँ जिससे कि रोटी सॉफ्ट रहती है। और जो हमने फिलिंग बनाई थी उसकी हाफ फिलिंग हम ले लेंगे और इसके ऊपर ठीक से पूरे अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। इसकी हमें मोटी सी लेयर स्प्रेड करनी है, जैसे हम पतला पतला लगाते हैं उस तरीके से नहीं लगाना है। एक बढ़िया सी एक इंच लगभग मोटी लेयर लगा लेनी है, जिससे इस नाश्ते में अच्छी सी फिलिंग पता चले। जैसे हमें समोसे में फिलिंग पता चलती है बिल्कुल वैसे ही। तो ये देखिए मैंने पूरी फिलिंग ठीक से रोटी के ऊपर फैला ली है और इसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है चीज़ स्लाइस। अगर आपके पास चीज़ स्लाइस नहीं है या आपके पास जो भी चीज़ है वो आप डाल सकते हैं, और अगर नहीं है तभी आप इसे स्किप कर सकते हैं। अगर आपके पास पनीर है तो आप यहाँ पर पनीर भी डाल सकते हैं।
और अगर मेयो है तो मेयो भी लगा सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो आप इसको बिना किसी चीज़ और पनीर के भी बना सकते हैं। और इसको आप कर दें दूसरी रोटी से कवर और, और इस तरीके से हल्का सा प्रेस कर दें जिससे ये ठीक से इसके साथ स्टिक हो जाए। और इसे अब आप कट कर लें पिज्ज़ा कटर से या नाइफ़ से, जिससे आपको आसान पड़ रहा है उससे आप इसको कट कर लें। मैंने इसको चार भाग में कट कर लिया है और इसको भी हम दो पार्ट में कट कर लेते हैं। बहुत ही क्रिस्पी चटपटा नाश्ता तैयार होगा फ्रेंड्स ये। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और ये देखिए बिल्कुल समान लेयर, अंदर काफ़ी मोटी लेयर है आलू की, जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। अब इसी तरीके से हम दूसरी रोटी का भी फिलिंग तैयार कर लेते हैं, लेकिन दूसरी रोटी में मैंने दोनों साइड चीज़ का उपयोग किया है। मेरी बेटी को चीज़ बहुत ज़्यादा पसंद है तो इसलिए मैंने दोनों साइड चीज़ लगा लिया है। आप भी इसमें दोनों साइड भी चीज़ लगा सकते हैं। बस इसको भी मैंने फिलिंग को फैला दिया है और तो इस साइड भी चीज़ लगाकर इसको कवर कर देंगे और रोटी लगाकर इसको स्टिक कर देंगे। और अब हम तैयार कर लेते हैं एक पतली सी सेलरी, जिसमें हम इसको डिप करके फ्राई करेंगे, जिससे आपकी जो फिलिंग है बिल्कुल भी बाहर नहीं आएगी। तो यहाँ पर मैंने वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर लिया है। इसमें मैंने पहले थोड़ा सा पानी डालकर इसको मिक्स कर लिया है और इसके बाद अब हम थोड़ा अधिक पानी डालेंगे क्योंकि इस सेलरी को बिल्कुल पतला रखना है आपको, बस पानी की तरह, बस इतना कि आपका जो नाश्ता है वो क्रिस्पी बने और इसकी फिलिंग बाहर ना आए। तो बस डिप करिए इसमें और एक एक नाश्ते को कढ़ाई में डालिए। जितने नाश्ते आपकी कढ़ाई में आसानी से आ जाएं बस उतने डालिए। एक साथ आपको बहुत ज़्यादा नाश्ता नहीं डालना है, नहीं तो इनकी फिलिंग फिर बाहर आने लगेगी अगर चारों तरफ से इसको सही टेम्परेचर नहीं मिलेगा। तो टेम्परेचर्स को सेट करने के लिए सबसे पहले आपको फ्लेम को हाई रखना है, बिल्कुल हाई फ्लेम पर आपको नाश्ते को इसमें डालना है। और जब ये एक मिनट तक पक जाए तो फिर आपको फ्लेम को मीडियम टू लो कर देना है और इसे हल्के हल्के से तब तक पकाना है जब तक कि एकदम गोल्डन ना हो जाए और इसकी जो बाहर की लेयर है एकदम क्रिस्प हो जाए। तो आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा क्रिस्प लेयर बनती है इसकी। बस इसी तरीके से हम दूसरे नाश्ते को भी तैयार करेंगे। और अगर आपकी कढ़ाई बड़ी है तो एक साथ आप दो नाश्ते भी डालकर बना सकते हैं। और फ्लेम का आपको विशेष ध्यान रखना है, फ्लेम आपको पहले शुरू में मीडियम नहीं रखनी है, नहीं तो ये नाश्ता ऑयली हो जाएगा। बस और ये लीजिए तैयार हो गया है बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी नाश्ता। और इसे बच्चों ने बहुत जमकर खाया और इतना ज़्यादा पसंद आया कि इसकी डिमांड अब हर बार होती है। मिलती ही ऐसी ही यूनिक रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।